ॐ मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपा तमहं वंदे परमानन्दमाधवम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शांति शांति। अध्याय तेरह, गीता अध्याय तेरह, क्षेत्र, क्षेत्रज्ञ विवरण, श्लोक number nine, ten and eleven, नौ, दस, ग्यारह। असक्तिरनभिष्वंगा पुत्रदार गृहादिषु नित्यं च समचित्तत्वम् इष्टानिष्टोपपत्तिषु। भगवान कहते हैं तथा पुत्र, स्त्री, घर और धन आदि में आसक्ति का अभाव, ममता का न होना तथा प्रिय और अप्रिय की प्राप्ति में सदा ही चित्त का सम रहना। पुत्रदार, पुत्रदार गृहादिषु, पुत्र, स्त्री और घर में आसक्ति का अभाव। देखो, जहाँ आसक्ति है, आसक्ति बनती कैसे है? आसक्ति बनती है कि पुत्र में, पत्नी में, घर में सुख है, इनमें सुख मिलेगा। पुत्र से सुख, पत्नी से सुख, घर में सुख, तो उनके साथ आसक्ति बनेगी। राग बना, आसक्ति बनी, क्योंकि उनसे सुख मिल रहा है। और जो मिला है कल वो छूटेगा, तो सुख की जगह दुख शुरू हो जाएगा। पुत्र से जो हमने अपेक्षा रखी, पुत्र उस अपेक्षा के अनुसार उसका व्यवहार ना हो, या किसी कारण से पुत्र का वियोग हो जाए तो दुख, क्योंकि संयोग में सुख था तो वियोग में दुख है। जो अपेक्षा बांधी थी वो अपेक्षा पूरी ना हुई तो दुख। पत्नी, पत्नी में जहाँ सुख मिल रहा तो जहाँ सुख मिला संयोग में, वियोग में दुख होगा। क्योंकि ऐसे लोगों को देखो, जब किसी भी कारण से पत्नी का वियोग हो जाए तो दुख सहन नहीं कर पाते और कहते अब तो मैं जीवित ना रह सकता। तो जहाँ सुख संयोग में सुख है, उनके वियोग में दुख भी होगा। सुख में संयोग है तो वियोग में दुख है। और बहुत बार पत्नी अपनी अपेक्षा के अनुसार पत्नी ना हो तो भी दुख का कारण। तो वैसे ही भगवान कहते घर घर में अगर आसक्ति है, घर मेरा है, घर में आसक्ति है, तो जो आज आसक्ति सुख दे रही, कल उस वो परिस्थिति अगर विपरीत होती है तो दुख भी पैदा होगी। तो ये जो पुत्रदार गृहादि, उसे भगवान कहते हैं आसक्ति का अभाव। कहते हैं एक बार किसी एक बूढ़े बाप के घर में आग लग जाती, घर में आग लगी तो बूढ़ा छाती पीट पीट के रो रहा, मैं बर्बाद हो गया, मिट गया, लुट गया, सारे जीवन की कमाई चली गई, इतना श्रम किया, इतनी मेहनत की, इतना पैसा लगाया, सारे जीवन की कमाई इस मकान में लगा दी, और मकान में आग लगी तो मकान में आग नहीं लगी, उसके सारे जीवन में आग लग गई, सारे जीवन में आग लग गई। जो सारे जीवन का संग्रह किया था एक क्षण में सब छूट रहा है, छिन रहा है। तो बूढ़ा छाती पीट पीट के रो रहा, मैं मिट गया, बर्बाद हो गया, सारे जीवन की कमाई चली गई, क्योंकि मकान में आग लगी। रोना स्वाभाविक है। कहते हैं जब वो रो रहा था, दुखी हो रहा था, छाती पीट रहा था, तभी किसी पड़ोसी ने आके उसको कहा, बाबा क्या आपको मालूम नहीं है कि आपके इस मकान को आपके बेटे ने तो बेच दिया है, आपके इस मकान को आपके बेटे ने बेच दिया है। जब उसे मालूम हुआ कि मकान बिक चुका है तो अब उसके आंसू जहां थे वहीं ठहर गए, रुक गए। अब कोई दुख नहीं, कोई दुख नहीं, कोई संताप नहीं, कोई पीड़ा नहीं, कोई छाती पीटना नहीं, ज्ञान आ गया। और बल्कि अब उल्टे खुद कोशिश भी कर रहा है कि पानी को बुझाने की, दुख दूर हो गया, एक आंसू आगे ना बढ़ा। तो जब उस बाप को ऐसे शांत देखा, स्वस्थ देखा, शांत देखा, बेटा दुकान से आया जब जब बेटा दुकान से घर आया और बेटा रोता हुआ आ रहा, छाती पीटता हुआ आ रहा कि घर में आग लग गई, आग लग गई, क्योंकि जब बेटे को खबर मिली तो वो दुकान से भागा और छाती पीट रहा, रो रहा। बाप ने पूछा बेटे से, बेटा तूने तो घर बेच दिया है, तूने तो घर बेच दिया है, अब तू क्यों रो रहा है? जब घर बिक चुका है, घर किसी और का है, तो दूसरे के संपत्ति के लिए, दूसरे के मकान के लिए ये आँसू क्यों? तो बेटे ने कहा, नहीं, अभी बिका कहाँ, अभी तो बात ही चली थी, अभी बिका नहीं, अभी तो बात चली थी, और उसने लेने से अभी तो इनकार किया है, अभी तो उसने लेने से इनकार किया, ये तो अपना ही जल रहा है। जैसे कहा ये तो अपना ही जल रहा है, वो बाप फिर छाती पीटने लगा, फिर रोने लगा, फिर कहा जीवन भर की कमाई चली गई। अब सोचो, ये रोने का कारण मकान की आग है या मेरा है? अगर रोने का कारण, दुख का कारण मकान की आग है, तो जब मेरा नहीं मकान था, जब मेरा मकान नहीं है, मकान बिक चुका है, तो आँसू जहाँ थे वहीं ठहर गए, दुख खत्म हो गया। तो दुख का कारण मकान की आग नहीं है, दुख का कारण है मेरा मकान, मेरा मकान। कभी देखो आदमी को, आदमी कहीं जाता, अपना घर है तो थोड़ा सा भी टूट फूट हो जाए बड़ी तकलीफ होती है, और किसी और का हो, किराए का हो, किसी और का हो, कैसी भी टूट फूट हो जाए कोई चिंता नहीं। अपनी कार से व्यक्ति कहीं जा रहा, हल्का सा खरोच आ जाए तो गाड़ी पे खरोच नहीं हुआ, जैसे शरीर पर खरोच हो गया। लेकिन अगर वही टैक्सी है, किराए की है, और कोई एक्सीडेंट भी हो जाए, उसको कोई दुख नहीं, क्योंकि वो उस टैक्सी को छोड़ के दूसरी टैक्सी ले लेगा। तो दुख का कारण जो मकान की आग नहीं है, मकान की आग बाहर लगी है मकान में, लेकिन मकान की आग इस व्यक्ति के अंदर प्रवेश की, इस व्यक्ति के दिल में प्रवेश की, अंदर प्रवेश की, कब? जब इसने मेरे का द्वार बनाया, मेरे का द्वार बनाया, मेरा मकान, मेरा घर। जब मेरा घर मेरे का द्वार बनाया तो अंदर की आग अब भीतर भी पहुँच गई। अब मकान ही नहीं जल रहा, अंदर से दिल भी जल रहा है, अंदर भी वो जलन पहुँच गई, अंदर भी वो आग पहुँच गई। घटनाएँ बाहर घटेंगी, घटना दुर्घटना बाहर घटेंगी, लेकिन व्यक्ति जब उनके साथ संबंध बनाता, मेरा, मेरी पत्नी तो मेरी पत्नी का दुख मेरा दुख, मेरा पुत्र मेरे पुत्र का दुख मेरा दुख, मेरा घर, मेरे घर की टूट फूट मेरा दुख। तो जब पुत्र दार भगवान कहते इनके साथ आसक्ति बनाई तो दुख सुख का कारण खड़ा होगा। जो संयोग है कल वियोग होगा, जहाँ आज सुख मिल रहा कल दुख भी मिलेगा। और कोई संयोग ऐसा संयोग नहीं रहा आज तक कि जो नित्य संयोग हो। वो नित्य संयोग अगर कहीं कुछ है तो परमात्मा का, वो नित्य संयोग अगर कहीं कुछ है तो परमात्मा का। संसार तो आज मिला कल छूटेगा, आज संयोग कल वियोग, आज मिला कल छूटा। लेकिन एकमात्र अगर इस आसक्ति से मुक्त होते हैं, इस आसक्ति से मुक्त हों तो जो नित्य संयोग है परमात्मा का, जो नित्य संयोग है, उधर हमारी आंख जाए। हमारी अभी हमारी आंखें व्यस्त हैं इन संबंधों में, हमारा हृदय हमारा मन व्यस्त है इन संसार के संबंधों में। अगर संसार से संबंध टूटे, ये आसक्ति छूटे तो भक्ति आए, तो परमात्मा के साथ जिसके साथ नित्य संयोग है उसके साथ मेरा मिलाप हो, उसके साथ हमारा संबंध हो, और उसके साथ संबंध हो, उसके साथ संयोग हो, तो फिर वो संयोग कभी वियोग में घटित नहीं होगा। एकमात्र वही सच्चा संयोग है जो नित्य संयोग है। बकाया तो आने जाने वाले हैं, बिछुड़ने वाले, आज मिला कल छूटा, आज संयोग कल वियोग। एकमात्र वो परमात्मा का नित्य संयोग की तरफ हमारी आंख कब उठती है? जब संसार की आसक्ति का पर्दा गिरे, जब संसार से हमारी आसक्ति हटे। तो भगवान कहते हैं कि पुत्रदार गृहादिषु, पुत्र स्त्री और धन आदि की आसक्ति का अभाव, ये आसक्ति हटे, इसका अर्थ नहीं भागना नहीं, पलायन नहीं करना। जहां जिम्मेदारी है पुत्र के प्रति जो जिम्मेदारी है, पिता के प्रति जो जिम्मेदारी है, पत्नी के प्रति जो जिम्मेदारी है, अपनी जो जहां जैसी जिम्मेदारी है उस जिम्मेदारी का निर्वाह करना, उस जिम्मेदारी का निर्वाह तो करना है, लेकिन आसक्ति नहीं बनानी है। आसक्ति का अर्थ है कि इसके बिना हम रह नहीं सकते, इसका अभाव खलेगा। तो आसक्ति नहीं, जिम्मेदारी हो कि जिस जहां हमारी जिम्मेदारी जिसके प्रति है उस जिम्मेदारी का निर्वाह, लेकिन आसक्ति, उनसे हमें कोई सुख नहीं, उनसे कोई दुख नहीं। एक तटस्थ मना स्थिति बना ले, समचित्त में समता आ जाए। वो हैं तो भी ठीक और कल वो ना भी रहेंगे तो भी ठीक, चित्त में एक समता आ जाए। और समता आती है भक्ति में। जब आसक्ति खत्म होती है, परमात्मा से साथ भक्ति बनती है, आने जाने वाले संबंध से उस संबंध, उसके साथ संबंध बनता है जो संबंध कभी बिछुड़े ना, छूटे ना, छीने ना। तो भगवान कहते हैं आसक्ति का त्याग हो और ममता का ना होना। अन अनभिष्वंग भगवान कहते हैं ममता का ना होना।
ममता का ना होना, इन जहां जहां ममता थी, जहां जहां ममता थी पुत्र के प्रति, अब जो दुख का कारण ये ममता ही है। मेरा पुत्र तो दुख का कारण है, मेरी पत्नी दु, मेरा दुख दुख का कारण है। मेरे पुत्र की मौत होगी तो मैं मैं ही रोऊंगा, दूसरा नहीं। मेरे पित पत्नी की मौत होगी मैं ही रोऊंगा, कोई और नहीं। मेरे घर में आग लगेगी मैं ही रोऊंगा, कोई और नहीं। तो आसक्ति, ममता, ये दुख के कारण है। जितनी जैसी ममता होगी तो जहां ममता है वहां दुख भी आएगा, क्योंकि उनसे जब संबंध छूटेगा, संयोग में सुख है तो वियोग में दुख। तो जहां जहां संयोग है वहां आसक्ति होगी, ममता होगी तो दुख भी होगा। भगवान कहते हैं लेकिन वो परमात्मा के साथ नित्य संबंध बना लो। और प्रिय और अप्रिय वस्तुओं में सदा ही चित्त का सम रहना, प्रिय और अप्रिय, प्रिय और अप्रिय वस्तु प्राप्ति में सदा ही चित्त में सम रहना, चित्त की समता, चित्त की समता के, क्योंकि यहाँ ना कुछ प्रिय है ना कुछ अप्रिय है। राग और द्वेष हमने स्वयं निर्मित किए हैं। प्रिय अप्रिय हो जाता, अप्रिय प्रिय हो जाता, मित्र शत्रु हो जाता, शत्रु मित्र हो जाता, अपना पराया हो जाता, पराया अपना, ये संबंध बदल रहे, ये संबंध बदलते रहते। तो आज जहां राग है कल वहां द्वेष हो जाता, जहां द्वेष है वहां राग हो जाता, जहां कहीं सुख मिलता था आज दुख मिलने लगा, जहां दुख मिलता था कभी सुख मिलने लगा। तो भगवान कहते हैं लेकिन चित्त की दशा समता रखो कि जहां सुख या दुख यहाँ कुछ नहीं है। ये संयोग वियोग, मान अपमान, लाभ हान, प्रिय अप्रिय, ये सब आने जाने वाले हैं। ना कहीं राग, ना कहीं द्वेष, ना कुछ प्रिय, ना कुछ अप्रिय, ना कुछ लाभ, ना हानि, जो भी है जैसा भी, जैसे हमने रात और दिन में, रात और दिन को हमने स्वीकार किया, सर्दी और गर्मी को स्वीकार किया। कोई आदमी ये नहीं कहता रात, अगर रात का राग होगा तो दिन का राग होगा तो रात से द्वेष होगा। दिन को बनाए रखना चाहते हैं तो रात आने पर दुखी होंगे, दिन में अगर सुख लग रहा तो रात आने पर दुखी होंगे, और अगर दिन में सुख नहीं है, दिन में राग नहीं है तो रात आने पर दुखी भी नहीं होंगे, द्वेष ना होगा। मान में सुखी है तो अपमान में दुखी होंगे, लाभ में सुख है, है तो अप, हानि में दुख भी होगा। अगर दोनों भी समान है कि जैसे रात और दिन को स्वीकार किया ऐसे लाभ हान को स्वीकार कर लो, मित्र शत्रु को स्वीकार कर लो, संयोग वियोग को स्वीकार कर लो, क्योंकि इस पे अपना अधिकार नहीं है।
और कोई लाभ ऐसा नहीं जो सदा लाभ हो। आज लाभ है तो कल हानि भी होगी, आज संयोग है कल वियोग होगी, आज दिन है तो कल रात भी होगी। वो आते जाते भगवान इसलिए कहते हैं आने जाने वाले हैं। शीतोष्ण सुख दुखेशु तथा मान अपमानयो आगमा पाइनो अनित्या। तांत से भारत भगवान कहते हैं अर्जुन को, अर्जुन जैसे गर्मी और सर्दी आते हैं ऐसी सुख और दुख आते हैं, लाभ और हानि आते हैं और आने जाने वाले नित्य नहीं है, अनित्य है, आने जाने वाले हैं। तो भगवान कृष्ण भी अर्जुन को क्या करे, तांत तिच्छ, अर्जुन उनको सहन करो, सहन करो। दोनों में को सहन कैसे करो? रो रो के सहन नहीं करो, समता पूर्वक सहन करो। देखो परिस्थितियां तो बदलती, जन्म मौत होती, संयोग वियोग होता, लाभ हानि होती है। दोनों परिस्थितियों में ज्ञानी अज्ञानी में क्या फर्क है? ज्ञानी करता है जो भी है वो भगवान का प्रसाद है, स्वीकार है। ज्ञानी कहेगा जो भी है परमात्मा का प्रसाद है, स्वीकार है, समता पूर्वक स्वीकार करता है, चित्त की समता पूर्वक स्वीकार करता है। और अज्ञानी है वो रो रो के स्वीकार करता है। ज्ञानी काटे ज्ञान से, मूर्ख काटे रोए। ज्ञानी काटे ज्ञान से, मूर्ख काटे रोए। यही ज्ञानी, ज्ञानी काटे ज्ञान, ज्ञानी कहता ठीक है भगवान का प्रसाद है, कड़वा हो मीठा हो, सुख हो दुख हो, मान हो अपमान हो, ऐसे ही है जैसे कड़वी और मीठी दवा। हम दोनों से सीखते हैं, दोनों से निरोग होते हैं, स्वस्थ होते हैं, दोनों से बीमारी कटती है, स्वीकार है, चित्त में समता पूर्वक स्वीकार कर लेता। लेकिन अज्ञानी क्या करता, हाय रात क्यों आ गई, हाय दुख क्यों आ गया, हाय वियोग। अब ये तुम्हारे हाय हाय कह के स्वीकार करो या हरि हरि कह के स्वीकार करो, ये तुम्हारे ऊपर निर्णय। बहुत सारे आंसू बहा के स्वीकार करो, हंसते मुस्कराते स्वीकार करो, ये चॉइस है, ये अपनी चॉइस है, अपना निर्णय। अगर आस्तिक हो, भगवान में विश्वास है, श्रद्धा है, भाव भक्ति है, तो सारा उसका खेल है, उसका खेल, उसे वो स्वीकार है। और परमात्मा के प्रति भाव भक्ति नहीं है, विश्वास श्रद्धा नहीं है, तो दूसरा उपाय विकल्प है कि रो रो के हाय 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 करके ब्लड प्रेशर बना के, और कभी कभी ऐसे लोगों को ब्लड प्रेशर भी होता, हार्ट अटैक भी हो जाते हाय हाय करके। तो इसलिए भगवान कहते हैं प्रिय और अप्रिय के प्राप्त में भी सदा ही चित्त का सब रहना, चित्त में समता रहना। और देखो एक बात और बात है कि चित्त की समता के लिए थोड़ा सा होश जाए। ये चित्त की विषमता आती क्यों है? बेहोशी में आती है। चित्त की सारी की सारी जो विषमता है उसका मूल स्रोत जो अगर कुछ है तो बेहोशी। और जैसे जैसे होश विकसित होता है वैसे वैसे चित्त में समता आती है। जैसे जैसे होश विकसित होता है।
मैंने कहा ना, एक दिन कहा था कि कोई साधु ने अपने बारे में लिखा कि मैं जीवन में क्रोध नहीं, गुरजीएफ के बारे में कहती कि गुरजीएफ ने कहा कि मैं जीवन में कभी क्रोध ना कर सका। क्यों? कि जब मेरा पिता मृत्यु के निकट था, मरने वाला था, तो उसने मुझे बुलाया और उसने बुला के कहते, गुरुजी अब कहता मेरे पिता ने मुझे बुला के कहा कि यद्यप मैंने जीवन में बहुत कुछ संग्रह नहीं किया है, लेकिन फिर भी मैं सुखी रहा। और वो सुखी रहने का जो कारण थी, एक ताबीज थी, वो मैं तुझे दे रहा हूं, जिससे तू भी अपने जीवन में सुखी रह सकता। और कहते हैं वो मरते हुए पिता ने गुरुजीएफ को एक बात कहा कि एक बात तू मुझे वचन दे, मेरी बात ध्यान से सुन, मेरी और मेरे, मुझे वचन दे कि जब भी कोई प्रतिकूल परिस्थिति आए, तुझे कोई गाली दे, तुझे कोई अपमान करे, तुझे कोई कष्ट पहुंचाए, तो उससे कहना उत्तर आज नहीं 24 घंटे बाद देंगे, उत्तर आज नहीं 24 घंटे बाद देंगे। सिर्फ 24 घंटा मेरे कहने से मुझे वचन दे कि मेरे कहने से अपने पिता को तुम वचन दे रहा कि मैं 24 घंटे बाद उत्तर देंगे। गुरुजी अब कहता मैंने अपने पिता को वचन दिया और फिर मैं जीवन में कभी क्रोध ना कर सका, प्रतिक्रिया ना कर सका, क्योंकि जब भी किसी ने गाली दी तो मैंने उसको कहा ठीक है, इस गाली का हम जवाब देंगे, लेकिन आज नहीं, कल 24 घंटे बाद। तुमने जो मेरे साथ बुराई की है, इस बुराई का मैं भी तुम्हें बदला लेंगे, लेकिन आज नहीं, कल 24 घंटे बाद। और गुरुजी अब कहता है फिर मैं कभी भी प्रतिक्रिया ना कर सका, गाली का जवाब गाली में ना दे सका, अपराध करने वाले को भी मैं क्षमा कर सका, बुराई करने वाले को भी मैं क्षमा कर सका। डेल कार्नेगी ने एक घटना लिखी अपने बारे में। कहते हैं डेल कार्नेगी अब्राहम लिंकन के किसी समारोह में, अब्राहम लिंकन की मौत के बाद किसी कोई एक समारोह आयोजित किया गया, उस समारोह में बोलने के लिए डेल कार्नेगी को बुलाया गया। डेल कार्नेगी वहाँ वक्ता के रूप में गए। डे-, डेल कार्नेगी ने अपना भाषण दिया और वो भाषण देश की तमाम पत्र पर-, पत्रिकाओं में प्रकाशित हुआ। जब तमाम पत्र पत्रिकाओं में वो भाषण प्रकाशित हुआ तो एक महिला ने डेल कार्नेगी को पत्र लिखा और पत्र में लिखा कि तुम्हें अब्राहम लिंकन के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है।
और जब तुमको अब्राहम लिंकन के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है तो कृपया करके ये भाषण देना बंद करो, कृपया करके ये अनर्थ का बोलना, ये भाषण देना बंद करो। ऐसा उसने गुस्से में पत्र लिखा डेल कार्नेगी को, उस महिला ने। डेल कार्नेगी ने वो पत्र पढ़ा और पत्र पढ़ के तुरंत ही डेल कार्नेगी ने भी उस स्त्री को उत्तर दिया, उत्तर लिखा। और पत्र में उत्तर लिखा उससे भी ज़्यादा कठोर भाषा, उससे भी ज़्यादा कठोर भाषा, अपमान सूचक शब्द डेल कार्नेगी ने उस महिला के लिए लिखा। संयोग की बात, वो पत्र तो लिख दिया, टेबल पर रख दिया, कल इसको पोस्ट करना है। रात सोया, सुबह जगा, दूसरे दिन जब जगा, लगभग 12-14 घंटे बीत चुके थे, तो कहते हैं कार्नेगी ने वो उस पत्र को फिर पढ़ा कि जो पत्र उसने लिखा था उस महिला के लिए पत्र लिखा और पढ़ा उसे दोबारा फिर, तो उसने कहा इतनी कठोर भाषा लिखने की ज़रूरत नहीं थी, इतनी कठोर भाषा लिखने की ज़रूरत नहीं थी। और डेल कार्नेगी ने वो पत्र फाड़ दिया और फिर दूसरा पत्र लिखा। और जब दूसरा पत्र लिखा तो उसमें भाषा थोड़ी नर्म थी और वो पत्र भी उसने पोस्ट नहीं किया। और जब पोस्ट नहीं किया, दूसरे दिन फिर उसे पढ़ा तो उसने कहा ये भी जरा कठोर भाषा, इतनी भाषा भी कठोरता जरूरी नहीं है, इतनी प्रतिक्रिया भी जरूरी नहीं है। कहते हैं डेल कार्नेगी सात दिन तक सात पत्र लिख लिखता गया, रोज फाड़ता गया, और सातवें दिन जो उसने पत्र लिखा उस महिला को, उस पत्र में लिखा कि तुमने जो लिखा है, कहा है, वो ठीक लिखा है और उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, और आगे भी अगर कोई हमसे ऐसी भूल हो तो कृपया मुझे बताते रहना। कहते हैं उस स्त्री को जब वो पत्र मिला, वो स्त्री आके, वो महिला आके डेल कार्नेगी को मिलती है और फिर उनके जीवन भर के बड़े मधुर संबंध हो जाते, बड़े मधुर संबंध हो जाते। अब हुआ क्या, डेल कार्नेगी अगर तुरंत वो प्रतिक्रिया दे देता, तुरंत प्रतिक्रिया दे देता तो जीवन भर के लिए संबंध टूट जाते, दुश्मनी पैदा हो जाती। लेकिन डेल कार्नेगी ने थोड़ा समय लिया, प्रतीक्षा की, और जब प्रतीक्षा की तो चित्त में समता आ गई। प्रतीक्षा की तो चित्त में समता आ गई। ये चित्त में समता कब आती? थोड़ा होश आए, क्योंकि अन्यथा जितने भी रिएक्शन होते हैं वो मैकेनिकल होते हैं, यंत्रवत होते हैं। जैसे बिजली का बटन दबाया तो बल्ब जल गया, ऑन किया तो जल गया, ऑफ किया तो बुझ गया। ऐसे ही हमारे मन की स्थिति होती है, तुरंत प्रतिक्रिया। किसी ने गाली दी तो तुरंत गाली का उत्तर गाली में, किसी ने प्रशंसा की तो प्रशंसा का जब उत्तर भी प्रशंसा में।
गाली दी तो क्रोध में आ गए, प्रशंसा की तो खुश आ गए, और लोगों को मालूम है कि कैसे बटने दबाई जाएं। तो आदमी आदमी कम रह जाता, एक मशीन हो जाता। आदमी एक आदमी नहीं रहता, एक मशीन की तरह व्यवहार हो जाता। जैसे मशीनें बटन दबाने से चलती हैं, ऐसे आदमी भी यंत्रवत चल रहा है, एक मशीन की तरह चल रहा है। तो भगवान कहते हैं लेकिन ये चित्त में समता कब आती है? जब थोड़ा होश जागृत होता है, जब होश जागृत हो। जब तक ये मूर्छा रहेगी, बेहोशी रहेगी, हमारे मैकेनिकल माइंड रहेगा, यंत्रवत मन रहेगा, तो प्रतिक्रिया होगी। लेकिन जैसे जैसे सजगता आएगी, होश आएगा, तो हम प्रतिक्रियाओं से बचेंगे, फिर रिएक्शन नहीं होगा, रिस्पॉन्स होगा, हम प्रतिक्रियाएं नहीं देंगे। तो भगवान कहते हैं कि ऐसे व्यक्ति को चित्त में समता रहे, चित्त का सम हो जाना, चित्त में समता आ जाती है। अगले श्लोक में भगवान कहते हैं मयि चानन्य योगेन भक्ति अव्यभिचारिणी विविक्त देश सेवित्वम अतिर अरति जन संसदी। भगवान कहते हैं और मुझ परमेश्वर में अनन्य योग के द्वारा, अब अनन्य योग के द्वारा अव्यभिचारिणी भक्ति तथा एकांत में शुद्ध देश में रहने का स्वभाव और विषयासक्त मनुष्यों के समुदाय में प्रेम का न होना। मुझ परमेश्वर में अनन्य योग के द्वारा अव्यभिचारिणी भक्ति। भगवान कहते अव्यभिचारिणी भक्ति। ये व्यभिचार शब्द कब आता है? किसी भी स्त्री और पुरुष का संबंध जब एक की जगह अनेक से होता है। स्त्री और पुरुष का संबंध जब एक के, के की जगह अनेक से हो तो कहते हैं उसे व्यभिचार। और एक के साथ तो भगवान कहते हैं ऐसे ही हम भगवान के मार्ग में भी अनन्य भक्ति नहीं होती है, एक के साथ नहीं। इसलिए भगवान बार बार ये बात कहते हैं अनन्य भक्ति, और यहां कहते अव्यभिचारिणी भक्ति। देखो गंगा के किनारे जाओ, गंगा के किनारे घाट बहुत हैं, घाटों की आकृति अलग है, घाटों के नाम अलग अलग हैं, लेकिन अगर स्नान करना हो, प्यास बुझाना हो, पानी पीना हो, तो किसी घाट पर चले जाओ। घाट अनेक हैं, नाम अनेक हैं, लेकिन गंगा अनेक नहीं है। सभी घाटों पर एक ही गंगा बह रही है। किसी भी घाट पर जाके स्नान कर लो, किसी भी घाट पर जाके अपनी प्यास बुझा लो।
अब कभी इस घाट पे तो कभी इस उस घाट पे, अगर बार बार घाट बदलते रहोगे तो बात नहीं बनती। किसी भी एक घाट पर एक कदम दो कदम इस घाट पे चले तो दो कदम दूसरे घाट पे चले, पे दो कदम तीसरे घाट पे चले, ऐसे चलते रहोगे, प्यास नहीं बुझा। घाट घाट महत्वपूर्ण हो गए, प्यास नहीं। अगर प्यास महत्वपूर्ण हो तो घास गौड़ है, घास तो गौड़ है, कोई भी घाट हो क्या लेना देना, प्यास बुझानी, घाट से क्या लेना। इसलिए कभी कभी देखो लोगों को, कोई भी हो, उपासना की तुम्हारी कोई भी इष्ट हो, राम हो, कृष्ण हो, शिव हो, देवी हो, कोई भी हो, किसी का क्राइस्ट हो, मोहम्मद हो, कोई भी लेना देना नहीं है, कोई भी हो, लेकिन एक के प्रति तुम्हारे मन में हो, बस एक घाट पे, एक घाट को चुन लो बस। ये नाम रूप अलग अलग हैं, जिन्हें राम कहो, कृष्ण कहो, शिव देवी कहो, ये नाम रूप, परमात्मा सब एक ही है। परमात्मा के अलग अलग ये घाट है नाम रूप के, सीढ़ियां अनेक हैं लेकिन मंजिल एक है, मार्ग अनेक हैं लेकिन जहां पहुंचोगे ये लक्ष्य, वो मंजिल वो एक है, वो मंदिर एक है, मार्ग अनेक है। तो किसी भी मार्ग से, अब ये नहीं कि दो कदम इस रास्ते पर, दो कदम उस रास्ते पर, तो कहीं नहीं पहुंचोगे। चार सीढ़ियां इधर चढ़ गए तो चार सीढ़ियां दूसरे पे जाके चढ़ने लगे, फिर चार तीसरे पे जाके, तो फिर कहीं नहीं पहुंच पाओगे। किसी भी एक मार्ग को चुन लो, किसी एक भी सीढ़ी को चुन लो और उससे आगे बढ़ जाओ एक पे। तो भगवान उसी को कहते हैं अव्यभिचारिणी भक्ति। किसी एक नाम रूप को जिस पे तुम्हारी आस्था हो, जो तुम्हें अनुकूल लगता हो, जो तुम्हारी मना स्थिति के अनुकूल हो। हर व्यक्ति की मना स्थिति भिन्न भिन्न होती है, इसलिए तमाम हमारे देवी देवता बहुत हैं। किसी को राम की मर्यादा अच्छी लगती है, राम को स्वीकार कर लो। किसी को कृष्ण का प्रेम अच्छा लगता है तो कृष्ण को चुन लो। किसी को शिव का वैराग अच्छा लगता हो तो शिव के वैराग को चुन लो। किसी को माता की ममता अच्छी लगती हो तो माता को चुन लो। ये चुनाव अपने ऊपर है, जिसकी जैसी जरूरत हो, जिसकी जैसी मना स्थिति हो, किसी एक को चुन लो और एक को चुन के अपना सारा अभ्यविचारणी, सारा सारा, अब राम है तो भी यही, कृष्ण है तो भी शिव, सब कुछ जो है इसी रूप में, एक रूप को पकड़ लो, एक नाम एक रूप को पकड़ लो और उसी एक नाम रूप से तुम्हारी गति आगे होगी। कभी कभी लोगों को देख तो कहते हैं हम मंदिर में जाते हैं, सबका पाठ कर लेते, कोई बुराई नहीं है। हनुमान जी का चालीसा भी पढ़ लिया, देवी का चालीसा भी पढ़ लिया, शिव जी का चालीसा भी पढ़ लिया, कृष्ण का भी कोई पढ़ लिया, राम के भी कुछ पढ़ लिया। तब मैंने कहा फिर तुम्हारा इष्ट कौन है? कह रहे मेरा इष्ट कोई नहीं, मैं तो सभी को मानते हैं।
और सभी से मांगते हैं, कोई ना कोई तो इच्छा पूरी कर ही देगा, ये नहीं तो वो कर देगा, वो नहीं तो वो कर देगा, किसी ना किसी से जो मांगते हैं कोई ना कोई तो कर ही देगा। अब ये रिस्क कौन लेके ना मालूम, राम को याद करूं और राम को समय ना हो, हमारी इच्छा पूरी ना करे तो कृष्ण को बता दिया। अब ये जो है कि ये शॉपिंग है, ये दुकान नहीं तो वो दुकान, वो दुकान नहीं तो वो दुकान, वो दुकान नहीं तो वो, इससे बात नहीं, ये शॉपिंग नहीं है। एक पर कोई एक नाम ले लो, कोई एक रूप ले लो, कोई एक मंत्र ले लो, कोई एक गुरु ले लो, कोई एक, उसकी पात्रता हो या ना हो, व्यक्ति की गुरु की पात्रता हो या ना हो, तुम्हारी अगर पात्रता है तुमने परमात्मा की प्राप्ति हो जाएगी। तुम्हारी एक निष्ठा अगर है। एकलव्य के जीवन की घटना देखो, गुरु द्रोणाचार्य ने एकलव्य को धनुष विद्या सिखाने से इनकार कर दिया। छोटी जाति का था तो उसको धनुष विद्या सिखाने से इनकार कर दिया एकलव्य को। लेकिन एकलव्य ने द्रोणाचार्य की मूर्ति बना ली और मूर्ति बना के ही सीखने लगा और इतना अधिक सीख गया जितना शायद गुरु द्रोणाचार्य अर्जुन को ना सिखा सके। जितना कि गुरु द्रोणाचार्य अर्जुन को ना सिखा सके उससे ज्यादा एकलव्य मूर्ति से सीख गया, उससे ज्यादा जो एकलव्य था मूर्ति से सीख गया। क्योंकि जो एक निष्ठा एकलव्य की मूर्ति में थी उतनी निष्ठा अर्जुन की द्रोणाचार्य में नहीं थी, उतनी निष्ठा, एक निष्ठा अर्जुन की भी द्रोणाचार्य में नहीं थी जितनी कि एकलव्य की उस मूर्ति के प्रति एक निष्ठ थे। और जब एक निष्ठ व्यक्ति ऐसा हो जाता तो उसके अंदर जी, उसके अंदर एक एकत्व पैदा हो जाता, एक हारमोनी पैदा हो जाती, उसके व्यक्तित्व में एक समन्वय पैदा हो जाता। अंदर बाहर से वो पूरा व्यक्ति खंड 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 नहीं, अखंड हो जाता, एकजुट हो जाता, और फिर अंदर से ही वो वो ज्ञान अंदर से प्रकट होता। तो एकलव्य की को जो ज्ञान मिला मूर्ति से, और और ये योग्यता गुरु द्रोणाचार्य की नहीं थी, और फिर भी देखो गुरु गुरु द्रोणाचार्य का गुरु द्रोणाचार्य का कहो, उनका अज्ञान कहो, उनकी मूर्खता कहो, उनका अन्याय कहो, उनका अपराध कहो, कि फिर भी गुरु द्रोणाचार्य ने एकलव्य का अंगूठा मांगा, एकलव्य का अंगूठा मांगा कि अपना अंगूठा काट के दे दो गुरुदक्षिणा में। सिखाया तो नहीं था, लेकिन मूर्ति से सीखा तो कहा तुमने मेरी मूर्ति से सीखा तो फिर भी मुझे दक्ष गुरुदक्षिणा दो, और एकलव्य का अंगूठा मांग लिया। लेकिन एकलव्य ने बिना कुछ सोचे अपना अंगूठा दे दिया।
अंगूठा कट गया, धनुष विद्या से वो वंचित हो गए, न सीखा, लेकिन ब्रह्म ज्ञान को प्राप्त हो गया। अंदर से एकजुट हो गया, अंदर से एकत्व पैदा हो गया, अंदर से उसके अंदर परमात्मा प्रकट हो गया, आत्मज्ञान प्रकट हो गया, अंदर से अखंड हो गया वो। इसलिए उसे कहते हैं ना, वेदांत दर्शन उसे कहते हैं अखंडाकार वृत्ति। ब्रह्म ब्रह्म साक्षात्कार को कहते हैं, ब्रह्म अनुभूति को कहते हैं अखंडाकार वृत्ति। जो वृत्ति खंड खंड थी वो अखंड हो गई, तो एक लव्य में वो अखंडाकार वृत्ति आ गई। तो कहीं भी हमारी निष्ठा अव्यभिचारणी हो, किसी के प्रति, किसी के प्रति, किसी मूर्ति, मंत्र, गुरु, एक हमारी निष्ठा हो जाए तो भगवान कहते हैं अव्यभिचारिणी भक्ति हो। और अव्यभिचारिणी भक्ति हो। और आगे भगवान कहते हैं एकांत और शुद्ध देश में रहने का स्वभाव, विषयासक्त मनुष्यों के समुदाय में प्रेम ना होना। एकांत में और शुद्ध देश में रहने का स्वभाव, एकांत विवेक, विविक्त देश से सेवितम, एकांत। हम एकांत से डरते क्यों? हमें ऐसे लगता है अपने साथ हम रहना पसंद नहीं करते हैं। अपने साथ व्यक्ति इतना बोरियत महसूस करता है, इतना ऊब जाता है कि कोई मिले दूसरा। कभी देखो व्यक्ति को अकेला अपने साथ नहीं बैठ सकता, कोई टेलीविजन खोल लेगा, न्यूज़ सुनने लगेगा, सीरियल देखने लगेगा, किताब पढ़ने लगेगा, नहीं तो किसी के साथ फोन पर बात करने लगेगा लंबी लंबी। अपने साथ नहीं होना चाहता। और जो अपने साथ अपने से प्रेम नहीं कर पा रहा, सोचो जो अपने को ही सुख नहीं दे पा रहा वो दूसरे को कैसे सुख देगा? पति कहता पत्नी से सुख मिलेगा, पत्नी कह रही है पति से सुख मिलेगा, पुत्र कह रहे पिता से सुख मिलेगा, पिता कह रहे पुत्र से सुख मिलेगा। सब भिखारी हैं, अपने में कोई सुखी नहीं है, लेकिन दूसरे से सुख की अपेक्षा कर रहे हैं, दूसरे के सामने भिक्षा पात्र फैला रहे हैं कि इससे सुख मिलेगा, पति से सुख, पत्नी से, पुत्र से, दूसरे से। जो अपने में सुखी नहीं वो दूसरों को सुख कैसे दे पाएगा? सोचो। एकांत का अर्थ है कि जो अपने प्रेम में पड़ गया, एकांत का अर्थ है अपने से प्रेम, to fall in love with oneself, अपने साथ अपने प्रेम में पड़ जाए, अपने प्रेम में पड़ जाए, दूसरे के प्रेम में नहीं, अपने प्रेम में पड़ जाए। और जो अपने प्रेम में पड़ गया वो सबके साथ प्रेम में रह सकता है, वो सबके साथ, और वो प्रेम दे सकता है, क्योंकि अब वो प्रेम मांग नहीं रहा है। अभी हम प्रेम मांगते हैं, अभी हम प्रेम मांगते हैं पत्नी से, पति से, पत्नी से, पुत्र से, अभी हम मांगते हैं पुत्र, मित्र से, संबंधी मांगते हैं। फिर ऐसा व्यक्ति जो एकांत में है, स्वयं के प्रेम में है, उसके अंदर से प्रेम प्रकट हो रहा। और अब वो प्रेम मांगे नहीं, नहीं वो प्रेम देगा। अब वो मांगेगा नहीं, अब वो प्रेम देगा कि उसके अंदर प्रेम भर गया, प्रेम से ओत ओतप्रोत है, और अब वो उसका बाहर प्रेम प्रकट होगा, ओवरफ्लोइंग होगी, बाहर होगा। तो भगवान कहते ये कुआँ खोदेगा, अंदर से स्रोत आएंगे। कब? जब एकांत में हो, एकांत में हो, अपने साथ हो। अभी तो हम अपने साथ से इतने भयभीत होते, कोई आदमी को देखो अकेला नहीं रहना चाहता। और कहते हैं कभी किसी लोगों को देखो लोनलीनेस बहुत तकलीफ देता। इसलिए संत कहते, कहते हैं लोनलीनेस नहीं, एलोननेस, एक एकांत, अपने में, अपने प्रेम में पड़ जाना, अपने साथ जुड़ जाना। तो भगवान कहते हैं एकांत शुद्ध देश में रहने का स्वभाव, एकांत में रहने का स्वभाव। जो एकांत में रह सकता है वो सबके साथ भी रह सकता है, और जो सबके एकांत में नहीं रह सकता है वो सबके साथ भी नहीं रह सकता। इसलिए देखो संबंध बनते बिगड़ते हैं, पति पत्नी के संबंध बिगड़ बनते और बिगड़ते हैं, क्योंकि जहां जहां अपेक्षाएं, कुछ ना कुछ अपेक्षा लेके गया है। पति पत्नी से भीख मांग रही है, पति पत्नी से भीख मांग रही है, एक दूसरे से मांग रहे हैं, लेकिन जब उनकी मांग, उनकी अपेक्षा पूरी नहीं होती तो संबंध टूट जाते। इसलिए भगवान कहते हैं विविक्त देश सेवित्वम। और आगे कहते हैं विषयासक्त मनुष्यों के समुदाय का प्रेम ना होना। विषयासक्त ऐसे व्यक्ति जिनके संसार के प्रति, विषयों के प्रति, वस्तुओं के प्रति, धनमान के प्रति आसक्ति है, जिनका संसार के प्रति आसक्ति है, विषयों के प्रति आसक्ति है, वस्तुओं के प्रति आसक्ति है, वो व्यक्ति का, का के साथ प्रेम ना करना, क्योंकि वो व्यक्ति वो बीमारी तुम्हें भी लगाएगा। जहां वो दौड़ रहा है, वो विष, वो विष जिनमें वो सुख खोज रहा, वो सुख नहीं है। आज सुख दिख रहा है, कल उससे दुख पैदा होने वाला है। तो जहां वो भाग रहा है तुम्हें भी लगाएगा, और फिर तुम होगे कि बहुत भूल हो गई। देखो अच्छे का संग, इसीलिए संत कहते हैं सत्संग। सत्संग और कुसंग में यही है, संगत ही गुण उपजे, संगत ही से जाए।
संत लिखते हैं, संगत ही गुण उपजय, संगत ही से जाए, और बांस फांस और मिसरी एक ही भाव बिकाए। कहते हैं संग से व्यक्ति के सत्संग से जीवन सुंदर बन जाता और कुसंग से जीवन बिगड़ जाता। संत के संग से जीवन संत बन जाता, व्यक्ति संत बन जाता, सुधार आ जाते हैं, और कुसंग से अच्छा भी बुरा हो जाता। डाकू साधु बन जाता और कभी-कभी कुसंग से सज्जन व्यक्ति बुरा हो जाता, डाकू बन जाता। कहते हैं बांस फांस और मिश्री एक ही भाव बिका। कि जब मिश्री बनाने वाले मिश्री बनाते हैं तो उसमें बांस की एक लकड़ी लगाते हैं, और बांस की लकड़ी तो की कोई कीमत नहीं है, लेकिन जब मिश्री में वो बांस की लकड़ी लगी हुई है तो मिश्री के भाव बिकती है, उसकी भी कीमत मिश्री के भाव बिकती है। ये संग का असर है, संग का प्रभाव है। आगे के श्लोक में भगवान कह रहे हैं, अध्यात्म अध्यात्म ज्ञान नित्यत्वम तत्व ज्ञानार्थ दर्शनम यत्तज्ञानमिति प्रोक्तम अज्ञानम अज्ञानम यति अन्यथा। भगवान कहते हैं अध्यात्म ज्ञान में नित्य स्थिति और तत्व ज्ञान के अर्थ रूप परमात्मा को ही देखना, यह सब ज्ञान है, और इन जो इसके विपरीत है वो अज्ञान है। जो इसके विपरीत है वो अज्ञान है। तो क्या है? अध्यात्म ज्ञान में नित्य स्थिति और तत्व ज्ञान के अर्थ रूप परमात्मा को ही देखना, तत्व ज्ञान के अर्थ रूप परमात्मा को ही देखना, अध्यात्म ज्ञान के नित्य स्थिति। अब अध्यात्म ज्ञान क्या है? एक संसार का ज्ञान, एक आत्मा का ज्ञान। संसार का ज्ञान क्या है? कि शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं के साथ तादाद। शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं के साथ तादाद में शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं और इनके पोषण में ही सारा समय लगाना। शरीर को कैसे सुंदर बनाया जाए, शरीर को कैसे सुख दिया जाए, कैसे स्वाद दिया जाए, शरीर को क्या-क्या जरूरतें हैं, वो शरीर की जरूरतों में ही अपना समय लगाना। इंद्रियों के सुख में, इंद्रिय और इंद्रिय विषयों के सुख में सारा समय लगा देना और मन को ही खुश करने की चेष्टा करते रहना कि मन को कैसे से ज़्यादा खुश रखा जाए। तो जो शरीर, मन, इंद्रियों के साथ ही जिसने अपना समय लगा रहा है, वो कहते हैं वो विषय अनुरागी है, वो संसार का अनुरागी है।
और आत्म अनुरागी कौन है, आत्मज्ञानी कौन है? जो कह रहा शरीर मन बुद्धि इंद्रियाओं से भिन्न मैं चेतन हूं। शरीर मन बुद्धि से, शरीर मन बुद्धि इंद्रियाओं से अलग मैं चेतन हूं, आत्म तत्व हूं। ये क्षेत्र है और मैं क्षेत्रज्ञ हूं। ये क्षेत्र है मैं क्षेत्रज्ञ हूं, ये दृश्य है मैं दृष्टा हूं, ये ज्ञेय है मैं ज्ञाता हूं। इससे भिन्न, शरीर मन से भिन्न अपनी स्थिति को जानना, अपनी स्थिति को जानना, अपनी सत्ता को जानना। और जो अपनी सत अलग स्थिति सत्ता को जानना, तो भगवान कहते हैं उसमें जिसकी अध्यात्म नित्य स्थिति हो। और ये कैसे आएगा? आत्मचिंतन से, आत्मविचार से, आत्मचिंतन से। बार बार इस पर चिंतन किया जाए, विचार किया जाए, क्या ये शरीर मैं हूं? अगर शरीर मैं हूं तो सोचो इस शरीर पर कुछ मेरा जोर है, शरीर तो इतना बदल गया। बाल्यावस्था का शरीर कैसा था, जवानी का शरीर कैसा, और आज बुढ़ापे का शरीर इतना कुछ बदल गया। इसे हम रोक सकते हैं? कल इसमें मौत आएगी, बीमारी आएगी, बुढ़ापा, इसे हम रोक सकते हैं? और ये सब बदल रहा है, लेकिन इस बदलाहट को जानने वाला कौन है? इसका साक्षी कौन है? शरीर बदला, इंद्रियाओं की शक्ति बदली, हमारे विचार बदले, भाव बदले, इसको जानने वाला कौन है? तो एक बदल रहा है और एक उस बदलाहट को जानने वाला है। एक परिवर्तनशील, एक अपरिवर्तनशील है। एक जड़ है, दूसरा चेतन है। एक दृश्य है, दूसरा उसका दृष्टा है, साक्षी है। तो जो बदल रहा है वो दृश्य है, मरण धर्मा है, और मैं चेतन हूं, अमर तत्व हूं, अमृत तत्व हूं। शरीर मन इंद्रियाओं से भिन्न अपनी स्वतंत्र सत्ता को, आत्मसत्ता को बार बार विचार करना, चिंतन करना और उससे भिन्न उसे अनुभव में लाना, उस आत्म तत्व को, आत्म अनुभूति को, आत्मज्ञान को अनुभव में लाना कि इससे भिन्न मैं ये हूं, मैं चेतन हूं। शरीर दृश्य है, मैं दृष्टा हूं, और शरीर में इतना परिवर्तन हुआ और मैं अपरिवर्तनशील हूं। जवानी के शरीर को भी मैंने देखा, बाल्यावस्था के शरीर को भी देखा, और अब ये बुढ़ापे का शरीर वो भी मैं देख रहा हूं। विचार कितने बदले वो भी मैं देख रहा हूं। ये सब कुछ जो बदल रहा है उस बदल बदलाहट का, परिवर्तन का साक्षी कौन है? तो उस पर भगवान कहते हैं बार बार विचार करना, और विचार से जो हमारी अध्यात्म नित्य स्थिति बनती है, तत्व ज्ञान के अर्थ रूप परमात्मा को ही देखना, तत्व ज्ञान के अर्थ रूप तत्व तत्व ज्ञान के अर्थ रूप परमात्मा को ही देखना। कि जो तत्व ज्ञान है अंत में वो आत्मज्ञान वही पर, परमात्म ज्ञान है। आत्मज्ञान ही परमात्मा ज्ञान है कि संसार से हमारा तादात्म्य टूटे, आत्मा के साथ हमारा तादात्म्य बने और आत्मा के साथ संसार की आसक्ति टूटे, परमात्मा की भक्ति हो, आत्म तत्व के साथ हमारा तादात्म्य बने, तो भगवान के वही परमात्मा को देखना है। और तत्व और वो परमात्मा को सर्वत्र देखना, जो हमारे अंदर है वही सर्वत्र है, जो अपने अंदर देख पाता है वही बाहर देख पाता। देखना, जब भी देखना होगा तो बाहर से नहीं होगा, अंदर से होगा। जब हम अपने अंदर देख पाते हैं जिस तत्व को, आत्म तत्व को, परमात्मा तत्व को, तो हम बाहर भी देख पाते हैं। कभी देखो आप किसी शांत झील में एक पत्थर फेंको, तो जब एक शांत झील में हम पत्थर फेंकते हैं तो पत्थर तो डूब गया, लेकिन एक वर्तुल खड़ा हुआ, एक गोल घेरा खड़ा हुआ, और धीरे धीरे वो गोल घेरा बर्तुल फैलता जाता, बर्तुल फैलता जाता, फैलता जाता, और किनारों तक वो बर्तुल चलता चला जाता। शुरू हुआ था, प्रारंभ हुआ था छोटे से, प्रारंभ हुआ था छोटे से उस जगह जहां पत्थर गिरा, लेकिन धीरे धीरे उसकी तरंगें, धीरे धीरे वो बर्तुल फैलता जाता किनारों तक, असीम तक। ऐसे ही भगवान कहते हैं पहले अपने अंदर उसको देखो। जब पहले अपने अंदर उसका दर्शन करोगे, अपने अंदर उसे पहचानोगे, तो जो अपने अंदर है फिर तुम परिवार में भी देखोगे, पत्नी में भी वही है, पुत्र में भी वही है, पिता में भी वही है, और फिर पड़ोसियों में देखोगे, पड़ोसियों में भी वही परमात्मा है। और फिर इतना ही नहीं, पशु पक्षियों में भी वही देखेगा, लताओं वृक्षों में भी वही देखेगा। एक ही सत्य, एक ही परमात्मा, फिर समष्टि में देखने का एक अभ्यास बनेगा कि सब तरफ वही तो है। लेकिन सब तरफ हम देख सकें, पहले अपने में देख लो, अपने में झांक लो। इसलिए संत कहते हैं जो पहले अपने में झांकते हैं, अपने में देखते हैं, तो पहले यही अपने कहेंगे, तब कहेंगे अहम प्रज्ञानम ब्रह्म है, अहम आत्मानम ब्रह्म है, और फिर कहेंगे अहम ब्रह्मास्मि। जो हम अपने अंदर ब्रह्म को हमने आत्मा रूप में को जाना, अब कहेंगे अहम ब्रह्मा, सारे ब्रह्म विस्तार में मैं ही हूँ, सारे विस्तार में मैं ही हूँ। जिसने अपने अंदर उस सत्य को पहचाना है, फिर वो चारों तरफ वही उस सत्य को, उस परमात्मा को पहचानने लगता है। जिस बिजली के बल्ब ने अपने अंदर जान लिया कि मैं बिजली हूँ, जिस बिजली के बल्ब ने अपने अंदर झांक के पहचान लिया कि मैं बिजली हूँ, विद्युत से जुड़ी हुई हूँ, तो देखा फिर हर उपकरण में वही बिजली है। जो बल्ब में बिजली थी वही पंखे में भी बिजली है, वही फ्रिज में भी बिजली है, वही एसी में भी बिजली है। उपकरण अलग अलग हैं, उपकरणों का उपयोग अलग अलग है, इंस्ट्रूमेंट्स अलग हैं, उनका फ़ंक्शन अलग अलग है, लेकिन उनके पीछे जो विद्युत ऊर्जा है वो एक ही है। तो हर नाम रूप के पीछे परमात्मा एक है, हर नाम रूप के पीछे। और वो कब समझ में आएगा? जब पहले अपने अंदर झांक लो। जो अपने अंदर झांक कर देख लेता है वो भगवान कहते हैं वो फिर सब में देखने लगता है, उसकी दृष्टि व्यापक हो जाती है, उसकी दृष्टि व्यापक सर्वत्र वो उसी का दर्शन होने लगता है। और भगवान कहते हैं ये सब ज्ञान जो इसके विपरीत है, जो ऊपर भगवान ने कहे थे ना, अमानित्यम अदम्भित्यम अहिंसा शांति आर्जवम आचार्य उपासनम शौचम स्थैर्यम आत्मनिग्रह, तो ऊपर भगवान कहते ये सब ज्ञान के हैं, ये सब ज्ञान है। अमानित्यम श्रेष्ठता का अभिमान ना हो, अदम्यतम दम्भ आचरण ना हो, किसी के प्रति हिंसा का भाव ना हो, प्राणी प्रति मतलब अहिंसा हो, अमानित्यम हो, अभिमान ना हो, श्रेष्ठता का दम्भ आचरण ना हो, किसी के प्रति हिंसा ना हो, क्षमा भाव हो, मन वाणी से सरलता हो, आचार्य की उपासना, गुरु के श्रद्धा भक्ति से उपासना, बाहर भीतर की शुद्धि, ये सब जो लक्षण भगवान ने बताए थे, कहते ये सब ज्ञान है, ये सब ज्ञान है। और जो इसके विपरीत है वो अज्ञान है। कहीं हिंसा है तो कहीं अहंकार है, कहीं किसी के प्रति द्वेष है, बैर है, भय है, ईर्ष्या है, भगवान कहते हैं वो सब अज्ञान है। तो भगवान ने, ने कहा ये सब ज्ञान है, और ऐसा व्यक्ति जो ऐसे ज्ञान में रहता है उसके चित्त में सदा समता रहती है और सर्वत्र भगवान का दर्शन करता है। तो आज हम यहीं विराम करते हैं। मेरा सभी को प्रणाम। हरिओम।